Market regulator SEBI ने फंड की हेराफेरी मामले में industrialist Anil Ambani को शेयर बाजार से पाँच साल के लिए बैन कर दिया है। अंबानी पर 25 करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया गया है। उनके किसी भी लिस्टेड कंपनी में डायरेक्टर रहने पर भी पाबंदी लगा दी गई है। उनके अलावा Reliance Home Finance के पूर्व प्रमुख अधिकारियों समेत 24 दूसरी एंटिटी पर भी बैन लगा दिया गया। अलग अलग जुर्माना भी लगाया गया है। वहीं Reliance Home Finance को छः महीने के लिए बैन कर दिया गया है और छः लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। SEBI के ओर से जारी 222 पन्नों के फाइल ऑर्डर के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो जांच में पता चला है कि RHFL के अधिकारियों की सहायता से anil ambani ने पैसों की हेराफेरी की है। उन्होंने फंड का खुद इस्तेमाल किया, लेकिन दिखाया कि ये फंड लोन के तौर पे दिया गया है। SEBI के ऑर्डर से जुड़ी चार सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि सबसे पहले बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इस तरीके के लोन पर बंद करने का और कॉरपोरेट लोन को रेगुलर समीक्षा करने के आदेश दिए थे, लेकिन कंपनी का जो मैनेजमेंट है उसने इस तरीके के आदेश को नज़रअंदाज किया। इसके बाद अगर हम बात करें तो SEBI ने कहा था कि सिचुएशन को देखते हुए RHFL के धोखाधड़ी में शामिल व्यक्तियों के बराबर जिम्मेदार नहीं ठहराना चाहिए। वहीं दूसरी एंटिटी ने फंड डाइवर्जन की मदद की। इसके अलावा अगर हम बात करें तो थर्ड पॉइंट ये है कि anil ambani पर 25 करोड़ रुपए, इसके अलावा रविंद्रन सुधालकर पर 26 करोड़ रुपए, पिंकेश आर शाह पर 21 करोड़ रुपए और अमित बापन पर 27 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है। इसके अलावा जो चौथा पॉइंट है वो ये है कि Reliance Unicorn Enterprises, Reliance Exchange Next जैसी दूसरी कई कंपनियों पर फंड में फंड की हेराफेरी के मामले में शामिल होने के कारण 25-25 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है।